वीडियो के टाइटल से आपको पता लग गया होगा कि आज की वीडियो में हम डूपलिकेड या फिर अकरेंस वाइंड करना सीखेंगे यानि कि कोई भी टेक्स्ट या नंबर कितनी बार रिपीट हो रहा है और वो कहां कहां पर रिपीट हो रहा है आज हम इसी से रिलेटेड एक अमेजिंग ट्रिक सीखेंगे दोस्तों आज की वीडियो थोड़ी लेंदी हो सकती है क्योंकि इस वीडियो में मैंने इस ट्रिक को बहुती डेटेल में समझाया है अगर आपको इस trick को अच्छे से सीखना है तो आपको इस वीडियो को बिना skip के end तक जरूर देखना है तो ज्यादा time waste ना करते हुए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों अगर आपको office में computer system पे बिठा दिया जाए और आपसे बोला जाए कि इस list में से samsung को count करो और अगर आपको ये trick नहीं आती तो आप इसे manually count करने बैट जाएंगे और आप इसे इस तरह से count करेंगे जैसे कि यहाँ पर एक samsung है, यहाँ पर samsung है और यहाँ पर तीसरा samsung है और यहाँ पर चौथा samsung है, इस तरह से, लेकिन मान लीजे अगर ये list बहुती लंबी होती और यहाँ पर ऐसे 1000 samsung होते, तो आप तो पूरा दिन बस samsung को ही count करने बैट जाते दोस्तो, Excel में duplicate find करने का ये सही तरीका नहीं है आज मैं आपको count if function के help से duplicate find करना सिखाऊंगा लेकिन ये कोई normal count if नहीं है, इसमें एक twist है इसके लिए आपको इस वीडियो को end तक देखना होगा, तब ही आपको ये समझाएगा दोस्तो, normal count if function तो आपको आता ही होगा इसके ओपर मैं already वीडियो बना चुका हूँ लेकिन अगर आप भूल गए हैं, तो मैं आपकी एक बार revision करा देता हूँ यहाँ पर type कीजे, equals to count if, bracket और यहाँ पर range में, आप उस range को select करेंगे जिसमें से आपको कोई भी text या number count करना है तो यहाँ पर मैं इस पूरी range को इस तरह से select करता हूँ अब यहाँ पर criteria में, आपको या तो double inverted comma में वो text या number type करना है, जिससे आप इस list में से count करना चाहते हैं या फिर आपको simply वो cell select करना है, जिसमें वो criteria वाला text रखा हुआ है अब यहाँ पर क्योंकि हमें Samsung को count करना है, तो मैं यहाँ पर इस Samsung वाले cell को select करता हूँ और bracket close और enter तो आप देख सकते हैं कि इस function ने हमें बता दिया कि इस पूरे selected area में जो Samsung है, वो चार बार आ रहा है और अभी हमने थोड़ी देर पहले इसे manually count किया था इसी तरह से अगर मैं इस function में इस Samsung वाले cell को हटा कर, criteria में इस Nokia वाले cell को select करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इस function ने हमें बता दिया कि इस पूरी list में जो Nokia है, वो तीन बार repeat हो रहा है लेकिन इसमें कुछ मजा नहीं आ रहा इसने तो directly count करके बता दिया कि इस पूरी list में जो Nokia है, वो तीन बार है लेकिन हमें ऐसा output नहीं चाहिए हमें ये चाहिए कि जैसे कि अगर यहां पर एक Nokia है, तो इसके सामने 1 लिखाए कि ये Nokia एक बारी आया है ऐसी अगर यहां पर Nokia है, तो इसके सामने 2 लिखाए, मतलब कि ये Nokia अब तक 2 बार आया है इसी तरह से अगर ये वाला नोकिया है तो इसके सामने तीन लिखा है मतलब कि ये नोकिया तीसरी बार आया है इस तरह से हम duplicate या फिर इनके occurrence काउंट करना चाहते हैं तो चली हम देखते हैं कि हम इसे कैसे कर सकते हैं मैं इसको delete करके फिर से यहां पर type करता हूं इक्वल्स टू काउंट इफ ब्रैकेट अब यहां पर range में आप देखिये हैं कि मैं किस तरह से इस range को select करता हूं यहां पर मैं इस Samsung वाले A2 cell को select करता हूं अब यहां पर मैं colon press करता हूं तो आप देख सकते हैं कि यहां पर A2 से लेकर A2 तक की range select हो चुकी है अब यहां पर मैं simply इस पहले वाले A2 को fix करता हूं आप यहां पर देख सकते हैं कि मैंने इस दूसरे वाले A2 को fix नहीं किया इसके पीछे एक reason है जो आपको अभी थोड़ी देर में पता लगेगा अब मैं यहां पर comma लगाता हूं और यहां पर criteria में मैं इसी Samsung वाले cell को select करता हूं और इसको मैं यहां पर fix कर देता हूं जिससे कि अगर मैं इसे नीचे तक drag करूँ तो यह हमें सिर्फ Samsung का count बताए और किसी का count ना बताए अब मैं bracket close करके enter करता हूं तो आप देख सकते हैं कि इसने हमें बता दिया कि A2 से लेकर A2 तक की ही range में जो Samsung है वो अभी तक स्रिफ एक बार ही आया है इसी तरह से अगर मैं इस formula को इस नीचे वाले cell में copy करता हूं और आपको इस formula को दिखाता हूं तो आप देख सकते हैं कि यहां पर यह range है अब यह A2 से लेकर A3 तक की range हो चुकी है क्योंकि हमने उपर वाले formula में जो दूसरा वाले A2 था उसको हमने fix नहीं किया था हमने सरे पहले वाले A2 को fix किया था तो इसी लिए range में जो पहला वाले A2 है वो तो A2 ही है लेकिन जो दूसरा वाले A2 है उसकी जग़े पर A3 हो चुका है इसी लिए हमें यहाँ पर एक increase होती हुई range मिली है जो है A2 से लेकर A3 और इस function ने A2 से A3 की range में यह जो Samsung है जो की A2 cell में है उसको count किया और हमने इस criteria वाले A2 को भी fix किया था तो इसलिए यह वाले A2 भी change नहीं हुआ इसलिए यह function जितनी बार हम इसको नीचे तक copy करेंगे यह function इसी वाले A2 cell में जो लिखा हुआ Samsung है उसी को count करेगा और यहाँ पर यह जो range में हमने increase होती हुई range बनाई है इन दोनों के combination से जहाँ जहाँ पर Samsung repeat होगा एक तो हमें उसकी occurrence पता लगीगी और अगर occurrence एक से ज्यादा बार है तो हमें यह भी बता लगया कि वो Samsung duplicate है तो मैं आपको इससे इन बाकी के cells में copy करके दिखाता हूँ इससे आपको ज्यादा समझाएगा अब इस तरह का output देखकर आपको इसमें कुछ problem लग रही होगी जी आपने बिल्कुल सही सोचा अगर आप इस वाले function को check करें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसने हमें बता दिया कि A2 से लेकर A10 तक की range में यह जो Samsung है यह दो वार अब तक repeat हुआ है इसी तरह से अगर आप इस नीचे वाले formula को check करोगे तो इसने हमें बता दिया कि A2 से लेकर A11 तक की range में जो Samsung है वो 3 बार repeat हुआ है दोस्तों यहाँ तक तो ठीक है लेकिन इसने इस Nokia के लिए 3 output क्यों दिया अगर आप इसे check करोगे तो इस function ने A2 से लेकर A12 तक की range में Samsung को ही count किया जो कि इसे अभी तक 3 बारी मिला है लेकिन देखने में तो यह ऐसा लग रहा है कि Nokia 3 बार आया है तो चली हम देखते हैं कि हम इसे कैसे ठीक कर सकते हैं दोस्तों हम इसे if function के help से easily ठीक कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं count if function से पहले if function लगाता हूँ और यहाँ पर मैं एक condition देता हूँ कि अगर ये a to cell Samsung के बराबर हो मैं Samsung को यहाँ पर double quotes में लिख रहा हूँ इस तरह से तब हमें क्या करना है तब हमें value if true में यही वाला count if function लगाना है और अगर हमारी ये condition true नहीं होती मतलब कि अगर a to cell में Samsung नहीं होता तब हमें क्या करना है तब हमें count if function के बाद कॉमा लगाना है और if function के value if false में हमें दो बाद double inverted कॉमा लगाना है जिसका मतलब होता है blank output अब मैं यहाँ पर bracket close करता हूँ और enter तो यहाँ पर तो आपको count if function वाला one output मिला सिर्फ उसी के सामने इसने count if function लगाया I hope आपको if function और count if function की help से किसी भी text या number का duplicate या फिर occurrence find करना आया होगा दोस्तों इसे देखकर आपको साफ साफ पता लग रहा है कि Samsung दूसरी बार कब आया है तीसरी बार कब आया है और चौती बार कब आया है दोस्तों ये तो था किसी एक specific text का duplicate या occurrence find करना लेकिन अगर आपको इन सभी का duplicate find करना है तो उसका एक दूसरा approach है तो उसके लिए मैं यहाँ पर type करता हूँ equals to count if bracket अब यहाँ पर range में मैं A2 से लेकर A2 तक की ही range को select करता हूँ और इस पहले वाले A2 को fix कर देता हूँ कॉमा अब यहाँ पर criteria में मैं इसी Samsung को select करता हूँ लेकिन अब की बार मैं इसे fix नहीं करता अब मैं bracket close करता हूँ और enter तो आप देख सकते हैं कि इसने अभी तो हमें one output दिया अब मैं इस formula को इन बाकी के names के लिए भी copy करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ पर कोई भी name पहली बार आया है वहाँ पर तो इसने हमें one output दिया लेकिन जहाँ जहाँ पर कोई name repeat हुआ है उसके सामने इसने एक से ज्यादा number दिया अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसने कैसे काम किया होगा यहाँ पर अगर आप Nokia के लिए चेक करें तो आप देखेंगे कि range में तो A2 से लेकर A3 तक की range है और इस range में इसने Nokia को count किया आप देख सकते हैं कि जैसे ही हमने इस function को नीचे की तरफ copy किया तो यहाँ पर criteria में भी A2 की जगए पर A3 हो गया जो कि Nokia है और इस function ने A2 से लेकर A3 की range में Nokia को count किया इसी तरह से अगर आप Oppo के लिए चेक करें तो आप देखेंगे कि यहाँ पर A2 से लेकर A4 तक की range है और इस range में इसने A4 में जो Oppo है उसको count किया जो कि इस range में अभी तक एक बार ही आया है अब इस वाले count if में और पहले वाले count if में फर्क यह है कि पहले वाले में तो हमने criteria में जो Samsung वाला cell था उसको हमने fix कर दिया था मतलब कि यह हर बार सिर्फ Samsung को ही count करेगा लेकिन अब की बार हमने criteria वाले cell को fix नहीं किया Nokia को count किया आप criteria में देख सकते हैं कि A9 Sally selected है इसी तरह से आप इस Samsung के लिए भी check कर सकते हैं इसने A2 से लेकर A10 तक की range में Samsung को count किया जो कि अभी तक दो बार ही आया है इसी तरह से इसने इस वाले Samsung को count किया जो कि तीन बार आया है और अगर आप इस वाले Nokia को देखेंगे तो ये Nokia अपकी बार तीन बार आया है इसी तरह से आप इन सभी का देख सकते हैं अब इस वाले method का benefit यह है कि इसमें आपको हर एक name के सामने वो कितनी बार repeat हो रहा है यह पता लग रहा है तो दोस्तों इस तरह से हमने count if function के help से duplicate and occurrence find करना सीखा अगर आपके सामने ऐसी कोई situation आती है जिसमें आपको इन में से किसी भी method का use करना पड़े तो आप इने जरूर use कीजेगा अगर आपका इस वीडियो से related कोई भी doubt है तो उसे comment section में mention जरूर कीजेगा So guys, that's all for today, see you in the next video, thanks for watching